Hello student, Epaathshaala channel में आप लोगों का स्वागत है। मेरा नाम शिवा। अपनी मैथ्स की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए क्लास नाइन्थ की पोलिनोमियल चैप्टर exercise 2.1 का आज हम डिस्कस करेंगे question number fourth. Question number fourth अगर मैं रीड करूं तो इसमें दिया है write the degree of each of the following polynomial. अगर किसी बच्चों ने मेरी नेक्स्ट पिछली वीडियो नहीं देखी सो आप पहले जाइए और वो वीडियो देखकर आइए, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आप लोगों को समझा रखा है कि डिग्री ऑफ द पोलिनोमियल का मतलब क्या होता है। सो आइए देखते हैं इस वीडियो में इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट किया जाए। यहाँ पे आप लोगों से स्टूडेंट पूछा है कि डिग्री क्या है बताओ, पोलिनोमियल दे दी। मैंने आप लोगों को बताया था कि डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर, यानी कि इस पोलिनोमियल में आप लोगों को हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है वही इसकी डिग्री बन जाएगी। यहाँ पे आपको हाईएस्ट जो पावर है वो नज़र आ रही है थ्री, तो इसका मतलब इस पोलिनोमियल की जो डिग्री होगी वो हो जाएगी थ्री। नेक्स्ट फोर माइनस वाई की पावर टू, यहाँ पे हाईएस्ट पावर वेरिएबल की आपको नज़र आ रही है टू, जिसके वजह से इसकी डिग्री हो जाएगी आपकी टू। है ना कितना सिंपल। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे है five t minus root seven. जैसे कि आप देख सकते हो टी की जो पावर है कुछ नहीं है, इसका मतलब वन है, तो इसका मतलब हाईएस्ट पावर यही वन हो जाएगा और इसकी डिग्री हो जाएगी आपकी वन। फोर्थ क्वेश्चन की बात करें स्टूडेंट, यहाँ पे आप लोगों के सामने वेरिएबल ही नहीं है, तो वेरिएबल नहीं है इसका मतलब डिग्री ऑफ द पोलिनोमियल आपका हो जाएगा ज़ीरो। सो होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ आया हो, आप लोगों को पता चल गया कि डिग्री ऑफ द पोलिनोमियल किसको कहते हैं और उसको कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। सो, ऐसे ही वीडियो के लिए आप Epaathshaala चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया हो, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। सो, मेरा नाम शिवा, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।